नमस्कार, मैं हूं रेणु कुमारी, आप देख रहे हैं public Asia news channel. New Zealand और ऑस्ट्रेलिया के बीच दो मैचों की टेस्ट सीरीज का पहला टेस्ट वेलिंगटन में खेला जा रहा है। इस टेस्ट मैच में न्यूजीलैंड के कप्तान टीम सऊदी ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। पहले बैटिंग करते हुए ऑस्ट्रेलियाई टीम ने पहले दिन के खेल तक 9 विकेट के नुकसान पर दो सौ नवासी रन बना लिए हैं। Cameron Green ने कंगारू टीम के विकेटों के पतझड़ के बीच टीम की पारी को संभाला और तूफानी शतक जड़ा। बता दें 100 रन के अंदर जहां कंगारू टीम का टॉप ऑर्डर पवेलियंस लौट चुका था, तो वहीं Cameron Green ने अकेले कीवी टीम से लड़ते हुए ऑस्ट्रेलियाई को पहले दिन के खेल तक दो सौ नवासी रन और 9 विकेट के स्कोर तक पहुंचाया। दरअसल पहले बैटिंग करते हुए ऑस्ट्रेलियाई की तरफ से स्टीव स्मिथ और उस्मान ख्वाजा ने पारी का आगाज किया। दोनों ही सलामी बल्लेबाजों ने टीम को शानदार शुरुआत दिलाई, लेकिन न्यूजीलैंड की तरफ से मैट हेनरी ने घातक गेंदबाजी करते हुए ओपनर्स को अपना शिकार बनाया। स्टीव स्मिथ इकहत्तर गेंदों में इकतीस रन बनाकर आउट हुए, तो वहीं उस्मान ख्वाजा तैंतीस रन बनाकर आउट हुए। मानस एक रन ही बना सके। सौ रन के अंदर टीम ने अपने अहम विकेट गंवा दिए थे, जिसके बाद Cameron Green ने अकेले ही लड़ते हुए तूफानी शतक जड़ा। कैमरन ने एक सौ पचपन गेंदों का सामना करते हुए नवाब एक सौ तीन रन बनाए। उनके अलावा मिचेल मार्श चालीस रन बनाकर आउट हुए। मार्श और कैमरन के बीच सड़सठ रन की साझेदारी बनी, जबकि कप्तान पैट कमिंस ने बल्ले से सोलह रन निकाले। न्यूजीलैंड की तरफ से पहले दिन मैट हेनरी ने चार विकेट चटकाए और कंगारू बल्लेबाजों को खूब परेशान किया। ऐसे ही खेल की तमाम जानकारी के लिए देखते रहें Public Asia News चैनल। नमस्कार।